मैं जा रही हूँ एक मिनट एक डॉक्टर बलकीस के पास इतनी कन्फ्यूज हो गई हूँ आज में क्या हो गया मुझे देखे ज़रा आपका नाम ही ने एक दूसे है कैसी है आप और शेदादी एक जैसे कपड़े पहन के आए है आज एक जैसे कपड़े हो गये मेरे शेदादी के तक्रीबन आप क्या-क्या बताएंगी बच्चों की ग्रोथ सेहाथ उनके काद मताब बहुत साही चीजे एसी जो माई बड़ी परेशान होती है तो मैं एक एक एसी रेमेडी लाई हूँ है ऐसी मैजिकल रेमेडी है कि जो बच्चों के लिए आप सिफ दूद में उसको मिलाएं उसके हाइट कम इसलाहल हो जाएगा आँखे अच्छी हो जाएगी और चिर्चिरापन घुसा क्योंकि आज कर ऐसे होता है बच्चे बड़ जाहटनी बड़ा अच्छा इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हाँ व मैं आपको बिताती हूं और इससे बच्चों के नींद भी बहुत अच्छी हो जाएगी जो बच्चे रात को रोते हैं मतब सुकून से सो नहीं पाते उनके लिए बहुत अच्छा है उनकी हाइट के अच्छा यह है काखू के बीच ठीक है और यह सफेद तिल डन उसके बाद खशखाश मगर खशखाश जब भी आप लें पहले इसको दोलें हाँ सुका ले उसके बाद वो करें क्यूंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है ठीक है ठीक है अच्छा इसमें फ्लेवर और मजीद एट करने के लिए जो है वो है कोकोनेट पॉर्डर यह साथ चीजें हैं जिनको हम लेकर पीस लेंगे पीस लेंगे तो हमारी रमेड रेसिपी तयार हो जाएगी और इतनी मज़े की होते है कि बच्चों की उसके उमर के हिसाब से जैसे हम शो करें जैसे चार साल से बड़े तो एक बड़ा टेबल स्पून ले सकते है दिन में दो बार तो जो बच्चे कहते हैं कि क्रेम सपर ने बोड़ी एक्स न पेइन बहुत अच्छा है और बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है और जो पढ़ाई में थोड़ी से वीक है अगर वो यह खाना शुरू करेंगे तो उनकी मेमरी के लिए भात अच्छा है ठीक है यह तो हो गई बच्चों का एक मार्टी वाइटमेन अपने बिनाया उनकी ग्रॉहत के लिए उनकी जिद और नकाहत को खतम करने के लिए उनकी एनरजी बूस्टर जी बिल्कु एनरजी बूस्टर के तौर पर भी आप दें सकते